आज है तेरा जुलाई दो हजार इक्षिस मुरली का सार मीठे बच्चे शिव बाबा को यह भी लालसा नहीं कि बच्चे बड़े होंगे तो हमारी सेवा करेंगे वह कभी भूड़ा होता नहीं बाप ही है निश्काम सेवाधारी प्रश्न बोलानात शिव बाबा हम सब बच्चों का बहुत बड़ा ग्रहक है कैसे? उत्तर बाबा कहते मैं इतना भोला ग्रहक हूँ जो तुम्हारी सब पुरानी चीजें खरीद कर लेता और उसके रिटर्न में सब नई नई चीजें देता हूँ तुम कहते हो बाबा यह तन मन धन सब आपका है तो उसकी एवज में तुम्हें ब्यूटिफुल तन मिल जाता अपार धन मिल जाता धार्ना के लिए मुख्यसार पहला माया के तुफानों को भगाने के लिए बाप को बहुत बहुत प्यार से याद करना है आत्मा को योग अगनी से सच्चा सच्चा सोना बनाना है दूसरा, बेहद का वेरागी बन इस पुरानी दुनिया को भूल जाना है दुनिया बदल रही है, नई दुनिया में जाना है इसलिए इस से सन्यास ले लेना है वर्दान ज्यान की पॉइंज को हर रोज रिवाईज कर समाधान स्वरू बनने वाले बेगमपुर के बादशाह भवव ज्यान की पॉइंज जो डाइरियों में अथ्वा बुद्धी में रहती हैं उन्हें हर रोज रिवाईज करो और उन्हें अनुभव में लाओ तो किसी भी प्रकार की समस्या का सहज ही समाधान कर सकेंगे कभी भी व्यर्थ संकल्पों के हैमर से समस्या के पत्थर को तोड़ने में समय नहीं गवाओ ड्रामा शब्द की स्मृती से हाई जंप दे आगे बढ़ो फिर ये पुराने संसकार आपके दास बन जाएंगे लेकिन पहले बादशाह बनो तक्त नशीन बनो स्लोगन हर एक को सम्मान देना ही सम्मान प्राप्त करना है ओम शांती